Hello friends, welcome back to tropical fish craze channel. दोस्तों आपका फिर से एक बार बहुत स्वागत है हमारे इस tropical fish craze channel पे। आशा करता हूँ आप सभी लोग ठीक होंगे। दोस्तों लंबे समय से वीडियो नहीं डाल पाने के लिए सॉरी। अभी मेरा दोस्तों वर्क शेड्यूल बहुत ज़्यादा बिजी चल रहा है, मैं इसलिए आप लोगों को रेगुलर वीडियो नहीं दे पा रहा हूँ। पर मैं जैसे ही फ्री होता हूँ आपको हमारे चैनल पे मैं आपसे वादा करता हूँ रेगुलर वीडियो कंटिन्यू रखूँगा। तो दोस्तों आज का हमारा टॉपिक है how to reduce ammonia level in fish tank. पर दोस्तों सवाल ये है कि हम ammonia level तो कम कर देते हैं टैंक में से, पर हमको ये भी जानना ज़रूरी है कि अभी हम ये कैसे पता करेंगे कि अभी हमारे टैंक में कितना ammonia level है। तो दोस्तों उसके लिए कुछ अमोनिया स्ट्रेस साइन है जो हम फिशेस को देख के पहचान सकते हैं। ये पूरे के पूरे अमोनिया स्ट्रेस साइन होते हैं, साइन और सिम्टम्स हैं कुछ जो हमको हेल्प करते हैं ऑब्जर्वेशन करके देखने में पता चलता है कि हमारे टैंक में कितना ammonia level बढ़ चुका है। तो दोस्तों हम इसके कुछ पॉइंट्स के बारे में बात करेंगे। इसमें जो सबसे पहला पॉइंट है वो है सुस्ती। आप देखेंगे lack of activity of fish. Fish इसमें बहुत ज़्यादा सुस्त हो जाती है और एक जगह टैंक पे बॉटम में कई घंटों तक बैठी रहती है, पूरे टैंक में स्विमिंग नहीं करती। और जो इसका दूसरा पॉइंट है अमोनिया स्ट्रेस का, वो है loss of appetite. Fish food खाना छोड़ देती है। और इसमें जो अगला पॉइंट है दोस्तों वो है कि सतह पर हाँफना। मतलब फिश क्या होता है कि gasping at the surface, surface के वाटर सरफेस के ऊपर फिश ऑक्सीजन लेने के लिए उसको बहुत ज़्यादा स्ट्रगल करना पड़ता है, सांस लेने में उसको दिक्कत होती है अगर ammonia level आपके टैंक में बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है तो। और इसके बाद जो दोस्तों दूसरा साइन है अमोनिया स्ट्रेस का वो है इन्फ्लेम्ड गिल्स। और जो अगला पॉइंट है वो है पंखों में लाल धारियाँ या सूजन। इसमें आप देखेंगे फिश के फिन्स के ऊपर लाल धारियाँ पड़ जाती हैं और फिश में सूजन आ जाती है, जिसको हम बोलते हैं रेड स्टिक्स और इन्फ्लेमेशन इन the fins. और जो दोस्तों दूसरा अगला साइन है वो है इन्फ्लेम्ड आईज। तो दोस्तों ये सूजी हुई आंखें जो फिश की होती हैं, फिश की आई बहुत हेल्दी फिश की आई बहुत क्रिस्टल क्लियर होती है। अगर उसमें कुछ भी क्लाउडी है या फिश की आई के आसपास थोड़ा हल्की सी भी सूजन है या इन्फ्लेम्ड है तो हम पता कर सकते हैं टैंक में ammonia level बढ़ रहा है। और दोस्तों एक तरीका और है टैंक में ammonia level बढ़ा हुआ पता करने के लिए कि हम इसमें जब नई फ़िश लेके आते हैं तो within 4 to 5 days within हमारी फ़िश सिक होके बीमार पड़ के जल्दी मर जाती है। और वो ये भी एक बहुत बड़ा कॉजेज़ है ammonia level का। जब हम नई फ़िश ला के हमारे टैंक में डालते हैं तो अब ज़्यादा बढ़े हुए ammonia level की वजह से फ़िश सिक हो जाती है 4 से 5 दिन में और डेड हो जाती है। पर दोस्तों अब सवाल आता है कि हम इससे कैसे प्रिवेंशन करें, कैसे बचाएं। तो अब हम इसके कुछ प्रिवेंशन टिप्स देख लेते हैं कि हम ammonia level को कैसे रिड्यूस कर सकते हैं।
दोस्तों ये हैं कुछ इसके प्रिवेंशन टिप्स जिससे हम अमोनिया रिड्यूस लेवल को कम कर सकते हैं। फर्स्ट प्रिवेंशन है, आपको रेगुलरली वाटर चेंज करना है 20 से 25%। अगर आपका वाटर क्लियर है, अगर आपने अभी अभी टैंक को रिसाइकल किया है तो आप एक हफ्ते में एक बार तो नहीं, आप 2 हफ्ते में 20 से 25% वाटर चेंज कर सकते हैं। ये भी एक बहुत अच्छा मेथड है दोस्तों टैंक में ammonia level कम करने का। रेगुलर वाटर चेंज करके हम अमोनिया को कंट्रोल कर सकते हैं। और वैक्यूम एयर ग्रेवल, आपको महीने में एक बार सिफोन पंप की मदद से आपको ग्रेवल की क्लीनिंग करना है, क्योंकि ग्रेवल की क्लीनिंग नहीं करने से भी ammonia level टैंक में बढ़ जाता है। इसलिए आपको मंथ में एक बार सिफोन से ग्रेवल की क्लीनिंग करना है। और जो भी अनईटन फूड है वो आपको रिमूव करना है। Remove any uneaten food tank में से। आपको देखना है कि फ़िश जो 3 से 4 मिनट में पूरा फूड खा रही है या नहीं खा रही है, और जो भी उसने लेफ्ट कर दिया अनईटन फूड है आपको टैंक में से तुरंत हटा देना। अगर आपने लाइव प्लांट लगा के रखे हैं और प्लांट्स बहुत ज़्यादा सड़ गए हैं, आपके प्लांट्स रॉटिंग होने शुरू हो गए, रॉट होने लगे, ख़राब होने लगे, स्पॉइल होने लगे, तो आपको उसको तुरंत टैंक में से हटा देना है। इससे भी आपका ammonia level बढ़ता है। और अगर आपके टैंक में कोई आप बहुत ज़्यादा फिशेस रखते हो या कोई छोटी फिशेज़ है या बड़ी फिशेज़ है, या आपको देखना है कोई फिशेज़ डेड तो नहीं हुई, अगर फ़िश डेड होती है तो आपको डेड फिश को भी तुरंत हटाना है, उसको बहुत ज़्यादा देर बाद टैंक से नहीं निकालना है, क्योंकि फ़िश के डेड होने के बाद फ़िश का डिकम्पोजिशन बॉडी प्रोसेस शुरू हो जाती है, जिससे बहुत ज़्यादा बैड बैक्टीरिया डेड फिश में लगना शुरू हो जाते हैं और इससे भी टैंक का ammonia level बढ़ता है। इसलिए आपको देखना है अगर कोई भी आपके टैंक में फ़िश डेड हो गई है तो आपको तुरंत हटाना है, उसको ज़्यादा देर तक टैंक में नहीं रखना है। और आपको आपके फ़िल्टर भी चेक करना है कि आपका कोई फ़िल्टर, आपने जो स्पंज यूज़ कर रहा है फ़िल्टर में, वो क्लॉग तो नहीं है, क्योंकि क्लॉग्ड होने के बाद जो आपका स्पंज में पूरी डेब्रिस ब्लॉक हो जाती हैं तो उससे आपका पानी का फ़िल्टर होना बहुत ज़्यादा स्लो हो जाता है। तो आपको फ़िल्टर पे भी थोड़ा सा ध्यान रखना है कि आपका फ़िल्टर ब्लॉक तो नहीं हुआ है। आपको स्पंज की भी क्लीनिंग करना है फ़िल्टर की महीने में एक बार, और आपको ओवर फीडिंग नहीं करना है, और आपके टैंक में फ़िशेस को ओवर स्टॉक भी नहीं करना है। तो दोस्तों ये थे कुछ प्रिवेंशन टिप्स ammonia level को रिड्यूस करने के और मेंटेन करने के।
जिससे आप टैंक में ammonia level से फिशेस को डेड होने से बचा सकते हो, क्योंकि अमोनिया एक बहुत ज़्यादा हार्मफुल टॉक्सिन है फिशेस के लिए, जिससे बहुत सारी प्रॉब्लम फिशेस टैंक में आना शुरू हो जाती है अगर ammonia level बहुत ज़्यादा बढ़ता है। दोस्तों इसमें सबसे अच्छा प्रिवेंशन टिप्स है do a regular water change. आप रेगुलरली वाटर चेंज करके ammonia level को कंट्रोल कर सकते हो और ammonia level टैंक की साइकिल पे भी इम्पेक्ट करता है। अगर आप ammonia level कंट्रोल कर लोगे दोस्तों तो आपका फिशेस का मॉर्टेलिटी रेट भी अच्छा खासा हो जाएगा। अगर ammonia level आपके टैंक में बहुत ज़्यादा होता है तो फिशेस भी डेड ज़्यादा होती हैं। और स्मॉल टैंक अगर आपके पास है या छोटा टैंक आप रखे हो तो आपको उसमें भी बहुत ज़्यादा केयर करना पड़ती है, ammonia level को रिमूव करना पड़ता है, जिससे कि आपका टैंक हेल्दी रहे, मेंटेनेंस रहे। और स्मॉल टैंक में सबसे पहले ammonia level बढ़ जाता है। अगर आपका टैंक बड़ा है तब तो ठीक है, पर स्मॉल टैंक में आपको रेगुलर वाटर ही चेंज करना पड़ता है, जिससे आपका टैंक की साइकिल हेल्दी रहती है और आपकी फिशेज भी हेल्दी रहती है। दोस्तों ये था आज का हमारा वीडियो how to reduce और maintain ammonia level in fish tank. अगर दोस्तों आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना।